नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी लेगों का हमारा यूट्यूब चनल में तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आग पोदे के क्या-क्या फायदे हैं इसके बारे में हम आपको कुछ जानकारी देने वाले हैं तो दोस्तों सबसे पहले अगर बात करेंगे तो पाओं के निचला साइट नीचे की भाग में अगर काटा घुश जाता है तो उस पर सूवी लेकर काटा हुआ जागा पर थोड़ा सा खोद लेने का खोदने के बाद ये जो आग का पोदा के पत्ते तोड़ने से जो दूद निकलता है काटा जहां पर घुश गया है उस जागा पर दूद को लगाने का है एससे अगर लगाते हैं तो दूसरे दिन दबा देते हैं तो पाओं का जो काटा घुशा हुआ जागा पर हाथ लेकर धबा देने से अपने आपकाटा निकल जाता है अगर दुसरे की फाइदे के बारे में हम बात करेंगे तो दातों में दर्द है तो उसका जो दूद को दातों में लगाने से दातों का दर्द तुरंद का तुरंद ठीक हो जाता है इसके साथ साथ अगर कहीं पे भी दर्द हो तो पत्तों को लेकर हम लोग जैसा रूटी के गरम करते हैं एसा आठ पत्ते का दोनों साइड सरसों का तेल लगा करके तावा में दोनों तरफ थोड़ा थोड़ा गरम करने का जैसे हम लोग तावा में पापड को दोनों तरफ केसे उल्टा पुल्टा करके बनाते हैं इस तरह से पत्ते को भी ऐसा करने का जहां पर दर्द है एक धागा लेकर पत्ते के साथ धागा में बांधने से दर्द ठीक हो जाता है इसके साथ साथ तुल्सी का चार पांच पत्ते नीम का चार पांच पत्ते और इसका जो आठ पत्ते का जो दिवद निकलता है चार पांच बून डाल कर और सिल बट्टे पर पीस कर मिक्स करके दात खाच खुजली में लगाने से दात खाच खुजली ठीक हो जाता है तो दोस्तों आज के इस वीडियो आपको अच्छा लगा हुआ हो तो हमारा यूटूब चैनल जरूर सब्सक्राइब करें कर दोस्तों